हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू ओल उफ यू अन बिंदाजीस फोरम स्वागा ताप लोग अपने चैनल बिंदाजीस फोरम पर दो फ्रेंड्स जो सुप्रीम कोट में फाइनली हो गया है वह आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा तो यह कैवियेट आज से एक दिन पहले लगबग आज हो गया तेईस यह बीस या किस को फाइल हुआ है ठीक है और यहां पर देख सकते हैं जो कैवियेट ही है यह स्टेट डिपार्टमेंट यानि स्टेट डिपार्टमेंट कहले तो यह बिहार गौर्डमेंट थी यहां पर इस्टेट डिपार्टमेंट हो गया ठीक है इस्टेट डिपार्टमेंट में बिहार में आप आप हो गया यह बीटी एसी ठीक है तो यह बीटी एसी आपका यहां पर इस्टेट डिपार्ट के तरफ से ये चावीट होगा जो गावियेट फाइल की है और उसका नाम नहीं बता पाऊंगा और जो फाइल किये उनका भी नाम तो फाइनली जो कैवियेट होगा है यह बहुत ही एक पॉजिटीव फॉरवर्ड एक्षन है फॉर रिजल्ट्स रिजल्ट और स्कोर कार्ट के लिए क्योंकि बचाव पक्ष को मजबूत करने के लिए फेवर में अपने रिजल्ट के लिए ये करना जरूरी था और ये कैविएट फाइल अंतिम रूप से हो गया है आप लोगों मैं बोला था अपने चैनल के माद्यम से कि मैं कैविएट का प्रूफ दूँगा तो मुझे जो प्राप्त हुआ मैं आपके सामने बता दिया इसके पीछे का लॉजिक बस एक ही है कि रिजल्ट में कोई बाधा या अर्चन ना हो और कोई भी इससे वन्चितना रहे और वैसे सभी लोग जो लोग फंडिंग के सिकार हो रहे हैं बार बार क्योंकि रिजल्ट आ चुका है और पट्ना हाई कोट का तो अब एक आपचारिक मात्री बच गया है बिटीर्स्ट और बिहार गॉर्णमेंट को जो मैं बार बार कह रहा हूं कि चार जून को रिजल्ट स्वरी स्कोर कार्ड चार जून या चार जून के बाद दे दिया जाएगा यानि कि फर्स्ट विक आप जून में आपको स्कोर कार्ड देखने को मिल जाएगा जब यह सब चीज हो रहा है तो वैसे जितने भी जो अन्प्रिविलेज लोग या निकी कह सकते हैं जो एकनॉमिकली या पैसे से बार बार परसान है और उनसे बार बार फंडिंग के लिए एस्पेक्ट किया जा रहा है तो यह आपके उपर यह आपके बुद्धी बिवेक के करता है कि आप फंडिंग करया नहीं इससे कोई लेना देना नहीं है मुझे बस मैं एक ही बात बोलूँगा कि आप का पैसा है आप जैसे भी उसको यूज करें लेकिन रिजल्ट अबाना है और गेस्ट वाले जहां तक गॉर्मेंट का कॉंट्रेक्ट है तो उसके कॉर्डि जो अभी भी बहुत सारे सीट्स बाकी है खाली है तो उसके अंसार अगर देखा जाए तो अपकमिंग जो भी बहाली होगी तब तक तो वो लोग बने रहेंगे लगबग 70-80% क्योंकि अभी भी जो रिक्त खाली सीटों की संख्या लगबग 1700 से 1800 है तो वैसे देखा जाए तो गेश्ट इंस्ट्रक्टर की जो पोस्ट है और जो नोकरी है और जितने लोग कॉंट्रेक्ट वाले हैं तो उन पर कुछ ज्यादा असर देखने को नहीं मिलेगा और एक नियमित बहाली किस के जो भागिदार होंगे जो अनियमित हो जाएंगे तो जो भी लोग उनके उपर कोई खत्राने पास एकी चीज है कि आप गलत जगा के सिकार ना बने और फंडिंग जो भी है आपका वाधिकार है उस पर मैं कुछ नहीं बोल सकता लेकिन इतना मैं जब बोलूँगा कि जब रिजल्ट आना ही है सब्चे डिसीजन हो गया है तो उस चीज के पीछ होता नहीं है कि जब लोग उससे फ्रस्त हो जाते हैं की बार बार पैर पकड़की पीछे खीचा जा रहा है तो को आगे इıt बोलूए होता। बहुत ही पॉजिटिव डारेक्शन है कि रिजल्ट और स्कोर काड़ाएगा और सब की जोइनिंग होगी बाकि फंडिंग के लिए और मैं कुछ नहीं बोलूंगा आप लोग अपना पैसा को बेर्थ में ऐसे बरबाद ना करें सही जगा पर पैसा देना है तो दें गलत जगा के सिकार हो रहे हैं तो वैसे लोगों से आप लोग बच्चे के रहिए ताकि पैसा आपका है समय आपका है मेहनत आपका है तो परड़ाम पैसा है और आज के लिए पैसा है सब कुछ है तो अपने पैसे का आप लोग ख्यार लखें अपने मेहनत का ख्यार लखें जो अपकर जाएगा भी तो कुछ जादा नहीं होने वाला है क्योंकि caveat file ओर रेड़ी हो चुका है caveat file होने का मतलब ही है कि पहले जो भी पक्ष इसको file किया है उसके बातों को सुना जाएगा उसके बाद जो जो एगेंस प्रक्ष है उसके बात को लिया जाएगा तो इसके साथ और मैं कु पॉजिटिव रही है चार जूनके बाद आपको स्कूर कार्ड जरूर मिलेगा थैंक्स फॉर वाचिंग लिस्निंग और बिंदा जीस फोरम किप कंटिनी और प्रिप्रेशन सब्सक्राइब कर दीजिए इससे मेरा भी थोड़ा मोराल बनता है जब मैं आप लोग का इतना ह चैनल के माध्यम से तुरंत देता हूं ITI से संबंदित कोई भी जनकारी है सबसे पहले मैं आपको देता हूं और थैंक्स फॉर वाचिंग वन्स अगेन और बिंदा जीस फोरम तैयारी करते रहिए सामको आठ बजे मिलते हैं तो पूरी डिटेल में लोग बात करेंगे